वाइरसेज को हम पढ़े थे और आज का जो हमारा टॉपिक है आज हम देखेंगे पैरसिटिक नेचर आफ वाइरस ये एक छोटा सा टॉपिक है जिसको डिसकस करना जरूरी मैंने समझा कियों की रेक्श में पार कसी वाइरसिटिक नेचर वाइरसिस की क्यों होती है और कैसे होती है आज की लेक्चर में हम ये न बहुलsters डेखेंगे तो स्टाट कुरनें अपना फॉर्मल लेक्चर सबसे पाहरे तो आए देख वाइरस को जैसे कि हमने पेहले भी स्कास किया था कि वारिसे जब भी एक्ट करते हैं उनको एक host cell चाहिए होता है host organism चाहिए होता है जिसके उपर वो attack करते हैं और फिर attack करने के अंदर होता क्या है basically वो अपने आपको तो reproduce कर रहे होते है reproduce और reproduction के प्रोसेस के अंदर हो क्या रहा होता है कोई ना कोई disease जो हो शो हो जाती है तो यह basically एक parasitic nature है वारिस की हमने जो पहले बात की वारिसेस के अंदर जब हम कह रहे थे living और non living characteristic viruses के जब हमने study किये थे तो हमने देखा था कि जो वारिसेस हैं वो host के अंदर जाके ही रिप्रोड्यूस करते हैं यानि के वारिसेस को एक host cell जरूर चाहिए होता है अपने life cycle को complete करने के लिए तो ऐसा क्यूं है why viruses need a host cell why viruses need a host cell इस question को answer करने के लिए हम different details के अंदर देखेंगे कि ऐसा क्यूं होता है viruses basically क्या करते है वारिसेस जो है वो infect करते हैं cells को चीक है वो जो cells हैं वो किसी भी तरह के हो सकते हैं वो किसी bacteria का भी cell हो सकता है वो cell किसी human being का भी कोई cell हो सकता है viruses कभी भी जब हम बात करते हैं किसी isolated virus की तो isolated virus जो है वो कभी भी reproduce नहीं करता यानि कि वो 1 से 2 और 2 से 4 में डिवाइड यानि कि वो virus नहीं हो सकता वो क्यूं नहीं हो सकता क्युंकि हमने बात किती ही कि जो viruses हैं उनके अंदर कोई viruses कोई metabolic activity Tibetan नहीं होती viruses के अंदर कोई metabolic enzymes नहीं है viruses के अंदर कोई nucleic acids वगएरा ribosomes नहीं है और उनके अंदर राइबोजोंस नहीं तो अबियसली वो प्रोटीम भी नहीं खुद बना सकते हैं तो ये वाइरसे के अंदर एक ड्रॉबेर कहलें उनका अपना है कि वो ऐसे नहीं कर सकते हैं और इसी वज़ा से उनको एक होस्ट सेल की जरूरत होती है एक होस्ट और्गनिजम के उपर जाके वो अटाइच हो जाते हैं और फिर वो उसको इनफेक्ट करते हैं अच्छा जब हम बात करते हैं होस्ट सेल की तो एक बहुत इंट्रस्टिंग फिनॉमेना देखने में आता है वो यह होता है कि वाइरसे जो हैं वो बहुत स्पेसिफिक होते हैं तो देर होस्ट स्पेसिफिक को लिख के देख लेते हैं स्पेसिफिक तो देर होस्ट यह वाइरसे के करेक्टरिस्टिक के अंदर भी आप यह बात लिख सकते हैं डाल सकते हैं specific to host होने का मतलब यह है के वायरूस अगर for example कोई ऐसा वायरूस है जिसने好像 बैक्टीरिया को इंफेक्ट करना है तो वह सिस्फ बैक्टीरिया को ही इंफेक्ट करेगा, वह किसी और चीज़ को इंफेक्ट नहीं कर सकता for example, जैसे बैक्टीरियो फेज को हमने देखा था ब cobra can par אा इक्तिरियो फेज यह और ऐसी तरह जैसे हमने त बैको मुजेक वाइरिस जो है और ओपर ही एक्ट करेगा इसी तरह अगर हम बात करते हैं रेबीज की रेबीज कॉल्स करने वारे जो वाइरस है रेबीज वो सिर्फ और सिर्फ मैमल्स के उपर ही अटाक करेंगे या मैमल्स को ही सिर्फ इंफेक्ट कर सकते हैं इसी तरह अगर हम HIV की बात करें HIV Human Immuno Deficiency Virus उसके अंदर क्या होगा कि जो HIV वाइरस है वो सिर्फ और सिर्फ Human Beings के अंदर बलके यहां पर तो Specificity और जादा हो जाती है कि वो सिर्फ Human Beings के अंदर जो उनके वाइट ब्लड सेज़ हैं सिर्फ उनको इंफेक्ट करते हैं इसके अलावा वो और अगर रेड बलड सेज़ होंगे तो उनको इंफेक्ट नहीं करेंगे इसी तरह अगर वो कोई और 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 जैसे के हम कहलें कि अगर मंकी हैं चिंपेंजिस हैं मंकी हैं तो उसके ओपर और यहावी वायरस उसके अंदर आप इंफेक्ट भी करके देखनें तो भी उसके अंदर यह डिजीज कॉस नहीं होगी तो यह हम देखने हैं पीसिदिस इसी तरह हमारे पास पोलियो वायरस है पोलियो वायरस जो कहा है वह भी हीमन लिग देखेंगे ओनें हम इसे इसका स्ट्रक्चर भी देखा था इंसो इंसा वायरस जो है फ्लू का वायरस वो सिर्फ हमारे रेस्पाइरेटरी ट्रैक के अंदर रेस्पाइरेटरी ट्रैक सिर्फ रेस्पाइरेटरी ट्रैक और इसके अगर रिजन देखना हम चाहें तो इसके एक रीजन तो यहिए बन जाती है कि वह यह बन जाती है कि वह यह के वाईरसिन ने क्योंक्य रतुन 20 इन्य 56 का ज्यून3 कह más ओक है या उसकी पसंद का host cell उसको मिल जाएगा तो यह हमने देख लिया कि वाइरस का host के साथ जो relationship है या फिर हमने देख लिया कि why viruses need a host cell इसके बाद हम एक और चीज़ को देख लेते हैं और यह है कि वाइरस जब host cell के अंदर जाते हैं तो होता गए या फिर हम यह देख लेते हैं कि जब वाइरस host cell के अंदर जाते हैं हमने अपने पिछली classes के अंदर एक phenomenon पढ़ा था जिसे हम कहते हैं immune system और immune system क्या था कि जब भी कोई foreign body या कोई बाहर से ऐसी ऐसी चीज़ हमारे body के अंदर चली जाए जो कि body का हिस्सा नहीं है तो क्या होता है कि हमारा immune system active हो जाता है वो उस organism या उस body के खिलाफ जा है वो antibodies बनाता है और वो उसको body से निकाल देता है अब immune system होने के virus एक host cell के अंदर किस तरह चले जाते हैं और फिर वो अपनी activity किस तरह से carry on रखते हैं यह इस तरह से होता है कि जब भी एक virus अपने host के अंदर जाता है तो हम इसको ऐसा देखने कि virus जो है बहुत ही चालाक organism है ठीक है वो host body को block कर देता है उसके different processes को समझ लेता है उसके अपने आपको adapt करता है वो different तरीके से कर सकता है for example वो यह कर सकता है कि जो enzymes है जिन्होंने activate होना है वो उनको block कर दे यानि कि blocking compliment activation ठीक है या फिर वो ऐसे भी कर सकता है कि वो कुछ virus के जाने से जो हमारे body के अंदर कुछ chemicals produce होने है या antiviral response है वो उसको inhibit कर दे inhibit antiviral response of the body ठीक है या फिर वो यह भी कर सकता है कि वो जो हमारे पास complex किसम के substances बनने हैं जैसे for example जैसे for example cytokines a substance है तो वो उसकी production रोगनेगा blocking production of cytokines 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 के response में जो और जो भी हमारे पास chemicals बनते हैं वो उनको रोग देगा इसके लावा वाइरस यह भी कर सकता है कि अपना genetic composition यह एक बहुत इंट्रस्टिंग चीज है जिसको आप देखके कि वो क्या है कि वाइरस जो है वो अपनी जो genetic constitution है जैनि जिस चीज से वो मिलके बना है वो उसको इतना जल्दी चेंज कर लेता है कि जो host का body है या host के body के अंदर जो antibodies बन रही है वो उसके उपर कोई कोई फर्क नहीं पढ़ने लेती या अगर हम कोई vaccine यूज कर रहे है या कोई antibodies हमारे body में बनी है वो उसके उपर act ही नहीं करती इसे हमने कहके दिया कि यह चेंज कर लेता है चेंज its own genetic constitution ठीक है तो यह कुछ खास कुछ तरीके हैं जिसके through virus जो है वो immune system को block कर देता है और immune system जो है वो सही से काम नहीं कर सकता और virus को यह फाइदा मिल जाता है कि वो act कर सकता है और अपना normal जो उसका पूरा process है life cycle है वो उसको complete कर लेता है इसके बाद हम अपने एक और third part के उपर आ जाते हैं और वो यह है कि जब virus को अपने suitable situations या unfavorable conditions virus को मिलें तो वो क्या करता है यानि how a virus acts in unfavorable conditions unfavorable condition क्या हो सकती है कि host cell के अंदर या host organism के अंदर उसको जिस किसम का environment चाहिए था वो उसको नहीं मिल रहा या फिर यह हो सकता है कि virus जो है वो एक host के अंदर नहीं है अब वो होस्ते बहार आगे तो वो किस तरह से act करता है या किस तरह से अपने आपको परसाइट्स और दे नीड अहोस्त सेल उनको एक host cell चाहिए और अगर host cell नहीं है तो वो host cell के बाहर हमेशा कोई ना कोई अपनी फॉर्म इस तरह की बना लेंगे कि वो exist करते रहेंगे एक्जांबल वाइरिस को जब टबैको मुझा की बात कीती है तो उनने कहा था कि टबैक we can have something body के अंधर ही किसी और फॉर्म में रह लेते हैं जिसस फॉर एक्जांपल वो अपने आप को स्टॉर कर लेते हैं किसी ने किसी चीज में for एक्जांपल सलाइवा के अंदर या फिर वह ऐसे करेंगे कि किसी टिशू के अंदर या किसी सेल के अंदर, रेस्पाइरेटरी ट्रैक के अंदर, रेस्पाइरेटरी ट्रैक के अंदर हो सकता है, वह फीसिस के अंदर, या फिर हमारे रेस्पाइरेटरी ड्रॉपलेट्स जो हैं, रेस्पाइरेटरी, ड्रॉप तो यह इस तरह से वाइरिस आपको सेव कर लेता है यह तोела क्रिस्टलाइजाईजाईजाए क्रिस्टल में बन जाएगा चेंज जाएगा या फिर वह अपने आपको फॉर करदेगा किसी ऐसे चीज में उस तक जब तक वह उसको उसको मज़ीद फै्वरेबल कंडिशन‌्मै उ नहीं मिल जाता जो उसको चाहिए था रीप्रोडियूस करने के लिए तो यह हमने देख लिया कि वाइरिस के साथ अनफेवरोबल कंडिशन में सर्वाइव करते हैं अगर हम ऐक्स करने हैं तो जो हमारे टंग के ऊपर यह रहते हैं वाइरिस स्य उनको हम कहते हैं E B V और इससे क्या है टंग की different diseases हमारे पास होजिती है जुबान के उपर जो diseases है इसी तरह respiratory tract के उपर जो viruses या respiratory droplets के अंदर होते है वो flu का influenza A virus हम उसको कहते है influenza A virus वो respiratory droplets के अंदर होते है इसी तरह जो small box virus हो फीसिस के अंदर हो तो इस तरह से different types of viruses और वो उन्होंने अपने लिए horse cell पहले से सोच के रखा वोगर नहीं मिलता तो वो किसी और form में किसी और cell के ऊपर store हो जाते हैं वायरस हम इसको समराइज कर लेते हैं आज की लेक्चर को हमने देखा के वायरस जो है उनको host जायोता है रिप्रोड्यूस करने के लिए और इसके लिए एक हम खास term यूज करते हैं जो कि हमने आपको अलड़ी बताई है जिसे हम कहते हैं obligate intracellular parasite वायरस जो है वायरस जो है वो एक parasite है और वो किस किसम का वायरस जो है obligate intracellular parasite यानि कि इसको एक cell obligate intracellular है इसको एक अदद cell जा होस्ट जरूर चाहिए होता है जिसके अंदर रह सके और उसको infect कर सके वायरस को host cell क्यों चाहिए इसके हमने different reasons देख नहीं पिर हमने एक इसके तरह से immune system को block करते हैं और living host जिसके ओपर जाके वो infect करते हैं या attach हुजाते हैं वो किस तरह से उसके अंदर survive करते हैं उसके बाद हमने देख लिए के अगर उनको favorable conditions ना मिले या host cell ना मिले तो किस तरह से वो survive करते हैं तो यह तो हमने देख लिया parasitic nature of virus